प्रणा आई हम बात करेंगे अद्रक की अद्रक कारस लीजिये मधू लेवे संभाग नियमित सेवन जब करे सर्दी जावे भाग अधिक बड़ी हुई खासी में अद्रक के साथ सैद अथवा पान का रस मिला कर दिन में दो तीन बार चाटने से रोग से छुटकारा मिलता है यदि ठंडी के साथ बुखार हो तो तुलसी की पत्ती और अद्रक से बनी चाय ततकाल लाव मुचाती है शीद काल में अद्रक गुड के साथ मिला कर लेने से सरी में गर्मी आने लगती है अवाज के बैठ जाने पर नमक के साथ इसका सेवन करना चाहिए अद्रक की एक गांट में छोटा सा छेद करके काली मिल्स के बराबर हिंग भर दें और उपर से काला नमक भर कर पान के पत्तों में लपेड दें उपर से गिली मिट्टी की परचड़ा कर अंगारों पर तपाएं जब तक पत्ता लाल नहो उसको ना हटाएं लाल रंग होने पर ठंडा करके पीछले छोटी-छोटी गोली बनाकर सेवन करने से नजले की विमारी नहीं रहती प्याज और अद्रक का रस समान मात्रा में पीने से वमन यानिके उल्टियां रुख जाती हैं दूद में पांच-दस बूंद अद्रक की मिलाकर बच्चों को पिलाई जाएं तो पेट दर्द, अफारा, गैस इत्यादी नहीं रहता क्योंकि हम बात करते हैं आपकी सेहत की, आप देखते रहिए, एक चुटकी सेहत की, मुझे आग्या दीजी, पनाम